Hey everybody, welcome back to my channel. मैं हूं Anuj, आपका फ्रेंड। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे अंग्रेजी के वर्ड्स जो एंड होते हैं F U L and F U double L Y से। सो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा जितने भी अंग्रेजी के वर्ड्स हैं, अगर वो F U L and F U double L Y से एंड होते हैं तो उनका उच्चारण फूल एंड फुली नहीं होता है। इनका करेक्ट उच्चारण होता है फुल एंड फुली। मैं आपको उदाहरण से समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे ये रहा पहला वर्ड आपके स्क्रीन पे, ब्यूटीफुल, एंड दूसरा वर्ड हमारा जो है ये है ब्यूटीफुली, है ना। सो दोस्तों, हम में से 95% लोग ऐसे हैं जो इन दोनों वर्ड को बोलते हैं। पहला वर्ड जो है उसको बोलते हैं ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, क्योंकि एफ यू एल है तो इससे हम समझते हैं कि इसका मतलब होता है फूल, है ना, and F U double L Y से होता है फुली। सो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा ये बिल्कुल ही गलत है। इसका जो करेक्ट उच्चारण होगा ये होगा ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। जो लास्ट में फुल बोल रहे हो आप, वो फुल नहीं होता है, वो होता है फुल। एंड ये जो आप देख रहे हो F U double L Y से, तो जब उसको आप ब्यूटीफुल बोल रहे हो, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, ठीक है, यानी लास्ट में फल आ रहा है, तो इसको आप क्या बोलेंगे? फुली नहीं, इसको हम बोलेंगे फुली। तो कैसे आप बोलोगे? ब्यूटीफुली, ब्यूटीफुली, ठीक है। जैसे आप बोलते हो नहीं कि उसने ये काम बड़े ही सुंदरता से किया, he did it beautifully, he did it beautifully, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अंग्रेजी में, ठीक है, आप पैटर्न समझ लीजिए, ठीक है, अंग्रेजी में कोई भी शब्द हो अंग्रेजी का, अगर वो एफ यू एल से एंड हो रहा है या फिर F U double L Y से एंड हो रहा है, तो इन दोनों का उच्चारण एफ यू एल से एंड, एंड हो रहा है तो इसका उच्चारण होगा full, and F U double L Y से हो रहा है तो इसका उच्चारण होगा फली। मैं कुछ और उदाहरण देके समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको कहना हो पीसफुल, ठीक है, इसका मतलब होता है शांतिपूर्ण, ठीक है, पीसफुली। तो इसको, इन दोनों वर्ड, वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस करेंगे? जो पहला वर्ड है पीसफुल, तो इसको आपको पीसफुल नहीं बोलना है, फुल तो नहीं होगा दोस्तों, ये होगा फुल, जो कि आपको फास्ट बोलना है लास्ट में, पीसफुल, ठीक है, शांतिपूर्वक, पीसफुली, पीसफुली, ऑलराइट। तो इसको आपको पीसफुली नहीं बोलना है। एंड जो पहला, पहला वर्ड है, ये जो मैं वर्ड बोल रहा हूँ ना, इसमें वर्ड नहीं बोल रहा हूँ मैं, वो और ड के बीच में आधा अ कर रहा हूँ मैं, वर्ड, वर्ड, ऑलराइट। सो दोस्तों, इसको बोलना है पीसफुल, एंड सेकंड जो है ये है पीसफुली, ठीक है। जैसे आपको बोलना हो वंडरफुल, तो इसको आपको, ये रहा स्क्रीन पे आपके, तो इसको आपको वंडरफुल नहीं बोलना है, वंडरफुल नहीं, क्योंकि जो फूल है दरअसल वो फल होता है। अगर कोई भी शब्द हो अंग्रेजी का लास्ट में, आप सफिक्स प्रीफिक्स भूल जाइए, ठीक है, आप सफिक्स प्रीफिक्स भूल जाइए कि सफिक्स क्या है, बस इतना याद रखिए कि अगर वो अंग्रेजी का शब्द है लास्ट में एफ यू एल से एंड हो रहा है या F U double L Y से एंड हो रहा है, तो उसका उच्चारण फुल एंड फली होता है, ठीक है। तो इसका उच्चारण क्या होगा? वंडरफुल।
और यही रहा वंडरफुली तो इसको हमें वंडरफुली नहीं बोलना है, इसको हमें बोलना है फुली तो ये क्या हो जाएगा? वंडरफुली ठीक है? वंडरफुल एंड वंडरफुली जैसे आपको बोलना हो, ये रहा अगला word enjoyful enjoyful full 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 नहीं एंजॉयफुल ठीक है? इसी को अगर हम ले लेते हैं एफ़ यू डबल वाई से तो क्या हो जाएगा? एंजॉयफुली एंजॉयफुली ऑलराइट सो दोस्तों, दोबारा से मैं आपको बताना चाहूँगा, अंग्रेज़ी का कोई भी शब्द हो, अगर वो एफ़ यू एल से एंड हो रहा है या फिर F U double L Y से एंड हो रहा है तो पहले का जो एफ़ यू एल है, इससे बनेगा फल, ना कि फूल एंड जो दूसरा है, इससे बनेगा फुली, ना कि फुली, ठीक है? सो आई होप दोस्तों कि ये ये आपको पैटर्न प्रोनाउंसिएशन का अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक एंड comment करें और वीडियो को शेयर भी करें। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, thank you so much.